एन्टी ए यूजी सिनेट यानि निमिजिनेट डाउनलोड इट उन गूगल प्ले स्टार सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटुब चैनल को और दबाईए बैल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े ही असाने से हेलो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम रहतास निमि है और आप सभी का स्वागत है हमारे यूटुब चैनल निमिजिनेट पर दोस्तो आज हम लोजिकल रिजिनिंग के अंदर करने वाले हैं इंडेक्टिव और डिडेक्टिव रिजिनिंग दोस्तो इसमें से बहुत से कोशन आज तकाय हैं और आगे भी इन में से आने की संभावना है ये जो टोपिक है दोस्तो थोड़ा सा कट्फ्यूज करने वाला हो सकता है काफी दोस्तों को इसमें बहुत प्रोब्लम होती है लेकिन इस वीडियो में मैं आपको लाइव प्रूफ के साथ ये कोशन सभी करके करते हैं तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना दोस्तों हमने आप सभी के लिए एक साथ दिन का सूपर बैच त्यार किया है इसके अंदर हम आपको पेपर फर्ट की बहुत अच्छे तरीके से त्यारी करवाएंगे जो 25 मार्च से सुरू हो रहा है इसके पेपर फर्ट और पेपर सेकेंड की बहुत अच्छे तरीके से त्यारी कर सकते हैं तो अगर किसी भी दोस्तों हमारा इस साथ दिन का बैच जोइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस वर्टसम नंबर पे कॉंटेक्ट कीजिए दोस्तों सबसे पहले हम कोशन देख लेते हैं कि इंड़ेक्ट विडेक्ट्व रिजिनिंग में से किस तरह से कोशन आते हैं ये देखे दोस्तों ये हमारा जूम 2013 में कोशन आया था इसके इन्दर उन्होंने कहा है कि एक निगम नात्मक तरकमन्य नहीं हो सकता इसमें बता तो इसमें काफी तरकी प्रोवलम आती है दोस्तों तो यही हम इस वीडियो में करेंगे और उसके बाद जैसे यह देखे दोस्तों दिसंबर 2015 में कोशन आया था एक निगमनात्मक तरक एवैद होगा यहां पर इन्वैलिड पूछ लिया और यहां पर इन्वैलिड पूछ लि है तो यह चोटी चोटी बात जो हमें ध्यान देना जुरूरी है और यहीं से हमारा कोशन सोल आउट होता है अब देखे यह जैसे इन्होंने जूलाई 2016 में दिया है इन्होंने वही दुबारा फिर बात कही है कि निगमनात्मक तरकी यानि कि डिड़क्टिव आर्गिमेंट इनमें से कौन सा सही होगा और यह जो कोशन है दोस्तों बाद में भी आया है 2017 में भी आया है और 19 में भी आया है इवनिंग की जो वीडियो होगी उसमें मैं सारे के सारे कोशन दिखाऊंगा विद हिंदी और इंगलिस दोनों लेंग्वेज में मैं आपको दिखाऊंगा ल देखें to the argument जो होते हैं दो से हमेरे दो तो यज़िए आते और को कौर्शन आते हैं और वी काफी तरह के आँगे की वीडियो में करेंगे तो सबसे पहले हमें देख लेते कि एक आरग्युमेंट आरग्युमेंट क्या हो तो यहां पे दोस्तो आप ये पढ़ सकते कि Portugueseald क्या होता,今 मतलब है आर्गयोमेंट का मतलब यहीं होता, दोसतो ऐसा कोई तथэ, ऐसी कोई बात, जिससे हमकिसी दूसरे को convince करके, ऐसे ऐसे बात बता कि अगले को ऐसे तथे दे कि जिससे अगला सिलिफ़ हो जाए हमारी बात मानने को तो उसे हम कहते हैं, आर्गियुमेंट कहते हैं. यहां पर पढ़ सकते हैं, असानी से पढ़ लेना और अब बात आते हैं जैसे कि सबसे पहले आता है दोस्तों हमारा इसमें से काफी कोश्चन आय French बहुत कोश्चन आया है तो इसे समझना हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी है देखे इसके अंदर क्या होता है दोस्तो इसमें क्या होता है कि समन्ने सत्य से तरक दवारा अग्यात सत्य को प्रमानित किया जाता है यानि कि इसके अंदर क्या होता है दोस्तो एक चीज हमें पता होती है पहले कोई च चीज का पता लगाया जाता है जो हमें ना पता हो अन्नोन हो यानि कि अन्नोन चीज का पता लगाया जाता है नोन चीज से अन्नोन चीज का पता लगाया जाता है प्राए ग्यात सत्यों के अधार पर ग्यात का मतला होता है जो चीज हमें पता है ग्यात सत्यों के अधार पर अ और वी कई चीजे इसके अंदर वो हमें पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, अब देखें, अब देखें, यहाँ पे हम एक एक्जामपल ले लेते हैं, देखें, सभी मनुष्य नस्वर है, मोहन मनुष्य है, और ये इन्होंने दो तरक दे दिए, अब तीसरा है कि अत ये चीज हमने नई खोजी है, आता है, यानि कि लाश्ट में जो मोहन है, वो नस्वर है, इस तरीके से हम इसमें जो आर्गिमेंट वो करते हैं, और जो इसके अंदर काफी इंपोर्टन चीज जो ध्यान देने वाली है, वो मैं बताऊं, और इससे पहले हमें एक उधान दे ही है, ये हमारे अधार वाक्य है, और इन ही अधार वाक्यों के अधार पे हमें इन में से निसकर्स निकालना पढ़ता है, इन में से कौन सा सही है, तो आपने यहाँ पे देख लिया कि अधार वाक्य कौन से होता है, अब देखिए, अब इसमें जो हमारे डिटेक्टिव र दोस्तों ये कहरा कि निसकर्स निसकर्स यानि कि जो हमारा रिजल्ट यहां पे निकलेगा इसमें से हमें एक चूज करना है एक सेलेक्ट करना है इसमें से जो भी रिजल्ट निकलेगा वो इसमें से ही निकलेगा इसमें से फाल तो कोई भी रिजल्ट यहां पे नहीं कि वो अधार में निहित किसी विवस्तों से अधिक का दावा नहीं कर सकता समझ में आई बात चलिए मैं एक बार फिर से आपको समझा देता हूं कि निसकर्ष यानि कि रिजल्ट के अंदर हमें जो विप्राप्त होगा वो इसी की अधार पे होगा इसे से फाल तो हम निसकर्ष होता है दोस्तों वो इसी पे डिपेंड करता है यहां पे क्या दिया हुआ है तभी हम यहां पे रिजल्ट निकाल सकते हैं अगर यहां पे हमें कुछ अच्छे तरीके से नहीं पता है कि अधार वाक्य में क्या दिया है अधार वाक्य अगर इनकंप्लीट है तो ह इसके बाद में ये भी है कि निसकर्स अंतता अधारिकाव से निकलता यानि कि फाइनल जो रिजल्ट वो केवल और केवल हमारा जो अधार वाक्य है यहां पर ये जुद्धी है इन्हीं से हमारा निकलता है तो ये तीन जो बाते दोस्तों हमें याद रखना बहुत ज्यादा रेर उन्हीं के वेस्ट पे हर बार एक कोशन आता है तो वो देखिए हम पांच बाते कौनशी है वो देखते हैं और ये दोस्तों मैं बार बार कहा रहा हूं कि ये जो पांच बाते हैं बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है अगर आप चाहे तो इनको देख सकते हैं अगर आ निसकर्ष वाला तर्क वैद हो सकता है अब देखिए इसे हम समझने की कोशिश करते हैं अधार वाके देखिए अधार वाके सबसे पहले हम देखे लेते हैं अधार वाके होते दोस्तों हमारे पास दो होते ए और बी हमारे पास होता है और एक उसमें से निसकर्ष निकलता ह यानि कि दो अधारवाक्य और एक निसकर्ष टोटल तीन चीजे हमारे पास होती है अब देखी इसके अंदर एक सही अधारवाक्य और एक गलत अधारवाक्य हो तो उसका जो निसकर्ष निकले वो गलत हो सकता है तो ये क्या होगी हमारी वैलिड चीज होगी यानि कि वैद तर्क हमारा होगा ठीक है ये बात आपको समझ में आई यानि कि दोबारा फिर समझा देता हूं कि ए हमारी चीज़ सही हो बी हमारी गलत हो तो जो हमारा निसकर्ष है दोस्तों वो गलत निकल सकता है तो ये जो होगा हमारा सही होगा ठीक है अब देखते दूसर देखी कि एक सही और एक गलत हो तो हमारा क्या होगा निसकर्ष गलत होगा लेकिन अगर एक सही और एक गलत हो तो निसकर्ष जो है हमारा सही भी हो सकता है ये चीज़ आप देखिए दोस्तों ध्यान देने वाली है कि अगर एक अधारवा के सही है दूसरा गलत है तो निसकर् समझा देता हूँ देखे अगर हमारा ए सही है और बी जो है गलत है तो जो हमारा निसकर्ष है वो सही भी हो सकता है और गलत भी हो सकता है आई बात समझ में तो अगर सही होगा तो भी हमारा वैलिड है और अगर गलत होगा निसकर्ष तो भी हमारा argument वो सही है उसे हम वैद कहेंगे ठीक है ये दो बात आपको समझ में आई अब तीसरी बात देखते हैं देखें दो सही अधार वाक्या और एक सही निसकर्ष वाला तरक valid होगा यानि कि जो दो हमारे अधार है जो A और B मैंने बताए था A भी सही है और B भी सही है और जो निसकर्ष है वो भी हमारा सही निकल रहा है ये दोस्तों सही आएगा wrong गलत लिख दिया जो निसकर्ष है वो भी हमारा right है तो जो हमारा argument वो हमारा valid होगा यानि कि अगर हमारे तीनों की तीनों चीज़े सही आजाए ये भी ये भी ये भी तीनों की चीज़े सही आजाए तीनों की तीनों तो हमारा जो argument वो भी valid होगा ठीक है अब हम अगली चीज़ देखते हैं अगर हमारे तीनों की तीनों चीज़े गलत हो A B गलत हो B B गलत हो निसकर्ष भी हमारा गलत निकले तो हमारा क्या होगा argument वो भी valid होगा ठीक है अब अगली चीज़ देखते है जो सबसे लाश्ट में आती है important है काफी अब देखे नमबर पांच पर क्या आता है कि अधार वाक्य ए हमारा सही है बीवी हमारा सही है और लेकिन निसकर्ष है वो गलत निकल जाए तो ये क्या होगा एवैद यानि कि invalid argument इसे कहेंगे देखिए इसे मैं समझाता हूँ इसका मतलब क्या है नमबर पांच का मतलब क्या है यानि कि अधार वाक्य है हमारे पास कोई दो तरक दिये गए तरक ए भी सही है और बी भी सही है लेकिन जो निसकर्ष निकले वो हमारा गलत निकले तो ये जो argument होगा दोस्तों ये हमारा गलत होगा तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है और इनहीं के बेस पे हमारे question बने है चलिए मैं आपको question करके दिखाता हूँ उन से आप बिलकुल सही असानी से समझ जाएंगे कि किस तरह से हमें question करने है अब देखिए सबसे पहला हमारा question है जून 2013 के अंदर आये था इन्होंने कहा है कि निकम नात्मक तरक मान्य नहीं हो सकता अब यहाँ पर सबसे पहले देखिए मन्य नहीं हो सकता हमें क्या बताना है invalid बताना है दोस्तों invalid बताना है तो invalid देखते इसमें से कौन सा होगा यदि इसके अधारवाक्य सही है और निसकरस सही है अब देखिए अभी हमने बात की कि अधारवाक्य A और B दोनों सही है और निसकरस भी सही है तो यह क्या होगा हमारा valid होगा यह बिलकुल सही बात होगी अगला देखते B यदि इसका इसके अधारवाक्य सही है और निसकरस गलत है ठीक है तो ये जो argument होगा ये मानने नहीं होगा एवैद होगा गलत होगा तो इस तरह से दोस्तों आप बिलकुल असानी चाहिए question कर सकते हैं और आगे देखते हैं आगे हमारा question number 32 है इसमें दिसम्बर 2015 में आया था एक निगमनात्मक तरक एवैद होता है यानि कि इसमें भी invalid की बात पोचिए कि कौन सा invalid deductive reasoning होगा अब देखिए इसमें काई कि इसके अधार वाकिया और निसकर्ष सभी ए सकते हैं अब ये देखिए इसमें काई कि सभी ए सकते हैं अधार वाकिया और निसकर्ष अधार वाकिया वी गलत है बी वी गलत है और निसकर्ष भी गलत निक आनी है अब आगे है इसके अधार वाक्श सत्ते है प्रण्तु निसकर्स एह सत्ते है अब ये देखे दोस्तों इसने काए कि अधार वाक्य सत्ते हो यानी कि मैं समझा रहा है आपको कि अधार वाक्य करें voc गलत हो जाएगा तो इसे हम क्या कहेंगे एवैद तरक कहेंगे इन्वैलिड आर्गुमेंट कहेंगे तो इस तरह से दोस्तो आप बिल्कुल असानी से इसको कर शकते हैं और यही बात हमने इसके अंदर की थी यह देखिये यह जो कोशन है हमारा और यह जो कोशन है दोनों के क्या कह दिया यहां पे इन्हों ने कह दिया कि निगमनात्मक तरक अवैद होता है और यहां पे मानने नहीं हो सकता बात एक ही है दोस्तो समझने की जरूरत है बस गुमा रखा है और आगे दोस्तो आगे हमारा जुलाई 2016 के अंदर कोश्चन आया है उस कूट का चैन कीजिए जो अधार वाक्यों वाले दिंगमनात्मक तरक के परशंग में सही नहीं है यहां पे क्या बताना है कि सही नहीं है वो हमें बताना है दोस्तो क्या सही नहीं है अब यह देखे दोस्तो यह भी क्या कर रहे है यूजी सी वाले यह देखे दोस्तो इसमें भी यह ओप्सन नमबर टू देखे दोस्तो इसके दो सही अधार वाक्यों और एक गलत निसकर्श वाला तरक वैद हो सकता है अब इसमे देखी थी कि A सही है B अगर गलत है तो जो हमारा निसकर्ष है वो दोस्तों सही भी हो सकता है और गलत भी हो सकता है दोनों कंडिशन के अंदर हमारा जो आर्गिमेंट है वो राइट होगा वैलिड होगा यह चीज हमने पढ़ी थी मैं आपको दिखा देता हूँ ताकि आप भूलो मत यह देखी यह जो हमारी A है यह और यह जो B है यह हमने चीज देखी थी ठीक है यह आप पढ़ लेना दोबारा और अब देखते हैं जैसे अगला जो ओप्सन है इसके अंदर और आप सबसे पहले एक चीज देखना कि हमें क्या पता करना है सही पता करना है या गलत पता करना है सही नहीं है इन्वैलिड हमें पता करना है अब देखिए अब इसमें आप खुद बताइए दोस्तो इसका आंसर क्या होगा मैं कोई आंसर नहीं बता रहा question number 33 का क्या answer होगा July 2016 का इसमें एक सही answer इसका क्या हैगा सभी के सभी दोस्त हमें comment box के अंदर जवाब देना और इसका जो जवाब है ना दोस्तो जवाब इसी के अंदर है इसके अंदर मैंने आपको बताया हुआ है इसके अंदर मैंने आपको बताया हुआ है ठीक है और आपको यह बताना है देखिए इसके अंदर हाँ option number A होगा एक होगा दो होगा तीन होगा चार होगा यह आपको बताना है तो इस तरह दोस्तों आप बिलकुल असानी से कर सकते हैं इवनिंग की जो वीडियो होगी दोस्तों इसमें हम आपको बिलकुल असानी असान तरीके से सभी के सभी question एक बार फिर्शे करवाएंगे ताकि आपको किसी वी तरह का कोई confusion ना हो अब आता है दोस्तों हमारे पास inductive reasoning यानि की आगमनात्मक तरकाता है पर समाने सिधान्त बनाए जाते देखे मैं सिंपल भासा में समझा रहा हूँ इसका मतलब क्या होता है देखे आगमनात्मक तरक के अंदर inductive reasoning के अंदर क्या होता है कि हम चोटी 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 चीजों को लेते हैं और उनको टेस्ट करते हैं इसरी बुक निकाली वो भी मैथ की निकली हमने दस बुक निकाली दस की दस जो बुक है वो हमारी मैथ की निकली तो उससे हमारा क्या मतलब निकला वही इस Elmira के अंदर जितनी भी बुक्स पढ़ी है वो हमारी क्या है मैथ की बुक पढ़ी है उससे हम एक सिधान्त हमारा सिधान्त तो नहीं कहेंगे लेकिन एक राय हमारी बन गई वी इस अलमारी में जो इस ब्लैक अलमारी में जितनी भी बुक पड़ी है वो हमारी मैथ की बुक पड़ी है क्योंकि हमने 10 बुक निकाली कंटियू 10 की 10 जो बुक है हमारी मैथ की बुक यानि कि छोटी-छोटी चीज़ों से जो हमें प्रकिरिया से जो हमें निसकर्ष निकलता है, जो राए हमारी बनती है उसे हम Assistive Reasoning कहते हैं देखे इनसी आप विड्कि decisioning में जो अंतर है वो आप यहां से बिलकुल असानी से पढ़ सकते हैं इसका स्क्रίνशोट ले सकते हैं और इसमें जो जो दो मुखे रुप से बात दिहान रखने वाली है वो यह है निगन नातमक पद्धति में समन्ने सिधानतो डिडेक्टिव रीजनिंग में जो मुखे बात दिहान रखने वाली है दोस्तो trainees इसमें समन्ने सिधान्तों से विशेस तथ्य की और जाया जाता है समन्ने से विशेस की और जाया जाता है लेकिन आगमनात्मक में दोस्तों क्या होता है विशेस गुणों के अधार पर समन्ने सिधान्तों का निर्मान किया जाता है तो यह जो मेजर चीज है दोस्तों यह हमें question करवाएंगे English Hindi में question करवाएंगे और दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को like कीजिए share कीजिए comment कीजिए और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल subscribe नहीं किया है तो please हम आपको पेपर फर्ट की बहुत अच्छे तरीके से त्यारी करवाएंगे जो 25 मार्च से सुरू हो रहा है इसके इंदर हम आपको सभी 10 unit के study notes से देंगे 2012 से लेके December 2019 तक सभी shift के question paper देंगे live mock test देंगे इसके साथ साथ दोस्तों फरी में हम आपको paper second भी देंगे 2012 से लेके 2019 तक जिस से आप paper first and paper second की बहुत अच्छे तरीके से त्यारी कर सकते हैं तो अगर किसी वी दोस्त को हमारा इस साथ दिन का batch join करना है तो जल्दी से जल्दी हम इस WhatsApp नंबर पर contact कीजिए